यहाँ का कारोबार बिल्कुल ध्वस्त हो चुका है और यहाँ का जितना लेबर है वो जा चुका है। यहाँ के आर्डर जो मिलते थे वो भी आर्डर भी नहीं मिलते हैं और उसका यहाँ आर्डर ना मिलने का के वजह से जो बड़े बड़े बाहर के जो लोग हैं उनको चाहिए चाहिए लेदर, वो लोग बाहर के देशों से अपना कंटेक्ट करके जो है उससे अपना काम चला रहे हैं और Kanpur को आर्डर जो है इस समय ना के बराबर मिल रहे हैं।
नमस्कार, मैं हूं रणविजय सिंह और आप देख रहे हैं IndiaSpend. मैं फिलहाल Uttar Pradesh के Kanpur में हूं और Kanpur अपने चमड़ा उद्योग के लिए जाना जाता है। इस चमड़ा उद्योग की अगर बात करें तो ये फिलहाल के में 25 परसेंट की अपनी क्षमता पर चल रहा है। इन्हीं तमाम दिक्कतों को लेकर हमने यहाँ पर जो टेनरी मालिक हैं उनसे और इस कारोबार से जुड़े लोगों से हमने बात की। सुनिए उनका क्या कहना है।
ऐसा इल्ज़ाम लगा दिया गया है कि गंगा जी में हम लोग प्रदूषण फेंक रहे हैं, जबकि हम लोग बराबर ये पूछते हैं कि भाई अगर हम लोग डायरेक्ट गंगा जी में अपना उत्प्रवाह निस्तारित कर रहे हैं तो ये सीटीपी क्या कर रहे हैं, जिसको जल निगम चला रहा है और करोड़ों रुपए महीना हम लोग सीटीपी को दे रहे हैं, जल निगम उसको ऑपरेट करता है सीटीपी। तो अच्छा, पहले छः रुपये हाइट वो हमसे चार्जेस लेते थे, अब उन्हीं ने कर दिया है बीस रुपये लगभग कर दिया है। और हमारे इंडस्ट्रीज़ का इंफ्रास्ट्रक्चर जो था उसको भी फिफ्टी परसेंट कर दिया आज से चार पाँच साल पहले। और
कैसे फिफ्टी परसेंट कैसे कर दिया थोड़ा इस बारे में?
पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड ने नोटिस भेजा कि जो हमारे यहाँ मशीनरी है प्लांट, उसको फिफ्टी परसेंट कर दिया जाए ताकि हमारा जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, जो वर्किंग कैपेसिटी उसको कम कर दी जाए। उसके बाद अभी दो साल तीन साल हो गए, अब उन्होंने कह दिया है कि अब रोस्टर रोस्टर में चलेगा, मतलब पंद्रह दिन आधा टेंडरी चलेंगी, पंद्रह दिन आधी टेंडरी चलेंगे।
अच्छा।
जी हाँ, अब नतीजा ये हुआ कि हम लोग जो हमारी एक्चुअल कैपेसिटी थी उसके पच्चीस परसेंट में हम लोग काम कर रहे हैं। अच्छा, लेबर की कॉस्ट हमको वही देना पड़ रही, बिजली की देना पड़ रही है, और हद तो यह है कि जल निगम जो हमसे पैसा लेता है ऑपरेशन मेंटेनेंस का, इसका पानी सफाई का, वो भी पूरा पानी ले पैसा ले रहा है हमसे बीस रुपए लगभग हाइट, और काम हमको पच्चीस परसेंट करने दे रहे हैं। तो अब आप ये बताइए कि इंडस्ट्री सरवाइव करेगी या अपने खर्चों तो अपनी मौत खुद मर जाएगी? ये तो हमको लगता है साजिश की जा रही है कि इंडस्ट्रीज़ को बंद कर दिया जाए, ना कह के वो ऐसे हालात पैदा किए जा रहे हैं।
पहले ये सन अठारह से जो है एक फरमान जारी हुआ सरकार की तरफ से कि आप लोग 25 परसेंट काम को कम कर दीजिए क्योंकि वहाँ ट्रीटमेंट प्लांट में पानी का लोड ज़्यादा हो रहा है। तो उनका फरमान जारी होने में सब लोगों ने उनका आदर किया, उनके कहने मुताबिक सभी टेनरी मालिकानों ने अपना 25 परसेंट काम बंद कर दिया। फिर कुछ दिन बाद जो है फरमान जारी होता है कि आप लोग जो है उनको क्यों इस बात की शंका हुई ये हमको नहीं मालूम है। फिर उन लोगों ने कहा कि आप जो है 50 परसेंट काम करिए।
पचास परसेंट काम हर टेनरी मालिकानों ने अपना अपना पचास परसेंट काम कर दिया। फिर उनको नहीं सब्र हुआ तो उन लोगों ने कहा कि जो भी मशीनें हैं वो आधी आधी आप लोग डैमेज कर दीजिए, इतनी इतनी मशीनें रखिए। अब उनको ये तो नहीं मालूम है कि एक जो चमड़ा जो है एक दिन में कितने दिन में पकाई होता है। तो उसमें अब जैसे कि अब आज हम आज एक जगह कहीं कोई चमड़ा डाला, वो पंद्रह दिन बाद निकलता है, तो अगर हम पंद्रह एक जो चमड़ा आज डालेंगे पंद्रह दिन में निकलेगा, तो हम जब रोज़ चमड़ा निकालने के लिए कोई प्रोसेस में लेंगे तो हमको पंद्रह बर्तन चाहिए। अब पंद्रह बर्तन में आप कह दो इसको आप सात बर्तन रखिए तो फिर हम लोग काम कैसे कर पाएंगे। मगर फिर भी उनके लिए उनके आदेश का हम लोगों ने पालन किया, हम लोगों ने पंद्रह दिन का काम चालू कर दिया। पंद्रह दिन में करके वो मशीनें भी हटा दी उनके कहने के मुताबिक, और पंद्रह दिन काम चला। फिर उसके बाद फरमान जारी होता है कि आप लोग महीने में पंद्रह दिन काम करिए, पंद्रह दिन काम बिल्कुल बंद कर दीजिए। अब ये तो बड़ी दिक्कत की बात हो गई, मगर सरकार का अब आर्डर था, फरमान था, इसलिए हम लोगों ने उस पर भी राज़ी हो गए। तो इन लोगों ने जाजमऊ को दो पार्ट में बांट दिया कि आधा जाजमऊ पंद्रह दिन काम करेगा, पंद्रह दिन काम आधा जाजमऊ करेगा और पंद्रह दिन काम बंद रहेगा। तो पच्चीस परसेंट काम हो गया है। तो हम ये नहीं समझ पा रहे हैं कि पच्चीस परसेंट में कारखाने का खर्चे कैसे निकलेंगे, जबकि बिजली के बिल पूरे महीने का आता है।
तनख्वाह मिलती है उतने में खर्चा चलाना पड़ता है हम लोगों को।
हम्म।
और प्लस मतलब जैसे काम मिलता है तो, तो करते उतना।
हम्म।
तो उसके बाद जैसे छुट्टी हो तो छुट्टी हो जाती है कि जैसे ड्रम व्रम बंद हो गए तो काम की बड़ी दिक्कत हो जाती है फिर।
हाँ। हाँ।
अब जैसे यहाँ पे पंद्रह दिन चल रहा है, फिर पंद्रह दिन कहीं और चल रहा है, तो काम जैसे जिस हिसाब से मिलता रहता है वही हिसाब से मतलब काम किया करते हैं।
तो हाँ। हम्म।
फिर उसके अगर छुट्टी हो तो छुट्टी पे बैठे हैं फिर घर पे बस।
हाँ। तो अभी अभी महीने में कितना कमा लेते हैं लगभग?
आज महीने में हमारे समझ लीजिए यही नौ हज़ार है सैलरी, नौ हज़ार है, नौ हज़ार बस महीने में इतना निकल पाता है।
हाँ।
बाकी प्लस अगर ओवर टाइम मिलता है तो ओवर टाइम कर ले रहे हैं।
हाँ। पहले अ, जब ये पूरा पूरा चलता था तब कितनी आपकी कमाई हो जाती थी?
तब तो मैं नौ से मैं ऊपर पहुँचता था, जैसे दस भी हो गया, बारह भी हो गया, बारह घंटे काम कर रहा हूँ या और काम मिल रहा ऊपर वो कर कर ले रहा हूँ, तो ज़्यादा कमाई हो जाती थी।
हम्म। हम्म।
उससे थोड़ा मतलब रोटेशन भर जाता था घर का, अब नहीं बन पा रहा घर का रोटेशन।
तो दिक्कत बढ़ गई है।
जी।
अब टेंडी में काम ही नहीं चल रहा आदमी लोग का तो थोड़ा जो है हम ही लोग कर रहे हैं। उसी से जो है लड़का बच्चा का मतलब पढ़ाई अढ़ाई चल रही है। थोड़ा और ऊपर दरी का खर्चा निकल ही आता है।
हम्म।
लड़कियाँ भी हैं तीन तीन चार चार, उसी से थोड़ा गुंजाइश हो जाता है।
हम्म। पहले जब ये ठीक से चलता था तो कितनी कमाई हो जाती थी?
पहले जब आदमी कमाते थे तो नहीं तो दस बारह हज़ार लिए आते थे, अब तो वो भी नहीं तो ज़्यादा से ज़्यादा नौ हज़ार रुपया तक मिलता है बस, और उससे ज़्यादा मिलता ही नहीं ना।
हाँ।
ओवर ओवर सब काम बंद ही है।
हाँ।
पहले ओवर काम चल जाता था, दस बजे रात तक करते थे, अब तो कहो पाँच बजे आ जाए, कहो चार बजे आ जाएँ, कहो नौ बजे आ जाएँ।
हम्म।
नौ बजे नहीं आते, शायद आठ बजे तक आ जाते हैं।
हाँ।
काम नहीं ओवर चल रहा है, बहुत धीरा हो गया है।
काम हाँ।
वही से जो है काम धीरा हो गया तो हम ही लोग अपना उल्टा सीधा कर रहे हैं, किराया भाड़ा भी नहीं दे पा रहे हम लोग, तो हम यहाँ से खाली करके दूसरी जगह मतलब ज्वाइंट कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
किराया भी बहुत बढ़ा है यहाँ का। हम जैसे करते थे पहले तो साढ़े आठ बजे से बैठ जाते थे, तो हम चार पाँच बजे तक हम काम करते थे।
हम्म थे तो पहले
अब तो वो भी नहीं ना, अब तो बारह एक बजे छुट्टी हो जा रही है, काम नहीं हो पा रहा बिल्कुल।
हम्म। और पहले आप कितना पैसा कमा लेती थी?
पहले जैसे हफ्ते में हज़ार रुपया उठा लेते थे, अब मुश्किल है छः सौ रुपया उठाना, ज़्यादा नहीं उठ पा रहा है क्योंकि अब उस हिसाब से हो ही नहीं पा रहा है।
हाँ। अच्छा। और ये
जब कारोबार नहीं मिलेगा तो यहाँ तो परदेसी आदमी उसको खाना भी चाहिए, मकान का किराया भी देना है, जो उनके साथ परिवार है, उनके कुछ बच्चे हैं, वो पढ़ाई लिखाई में है, तो वो पैसा जब कारोबार नहीं होगा, जब उनको मजदूरी नहीं मिलेगी तो यहाँ उधार खा करके आज अगर उधार खाएंगे भी तो कल उनको पैसा देना है तो वो कहाँ से देंगे बेचारे।
और ये हज़ार
इसलिए वो लोग अपने अपने गांव यहाँ से अस्सी परसेंट लेबर यहाँ से जो है प्लान कर चुका है और इस समय जाजमऊ में बड़ी दिक्कत है, ये इसका कोई आग नहीं सकता है कोई।
ये अभी ये भी है कि कुछ टेंडरीज बंद भी हुई, जैसे अभी मेरी जानकारी में कि 400 में से सिर्फ 200।
हाँ हाँ भाई साहब, टेंडियाँ बंद यूँ हुई हैं कि कुछ जो बड़े बड़े जो एक्सपोर्ट इंपोर्ट करते हैं या जिनके पास पूंजी नहीं है, कम पूंजी है, काम उनका लंबा हो गया, तो उन लोगों ने बैंक का सहारा ले करके लोन भी लिया। अब जब कारोबार डैमेज हो गया, कारोबार करने को नहीं मिल रहा है, पूरी व्यवसाय नहीं पूरा हो रहा है, इंपोर्ट नहीं हो रहा, माल बन नहीं रहा, सेल नहीं हो रहा है, तो आमदनी कम हो गई, तो बैंक अब कर्जा कैसे अदा करें? दिन पर दिन बैंक का कर्जा बढ़ता जाता है। तो उन लोगों ने यही अच्छा किया कि बहुत सी टेंडियाँ उन लोगों ने बेच करके वो लोग काम उसको बंद कर दिया। बहुत सी टेंडियाँ बिकने की कगार पर हैं, बहुत सी टेंडियाँ बिक चुकी हैं। उन लोगों ने अपने मैं ज़मीन तक की जम सब बेच डाला है और वो लोग अपने अपने घर चले गए हैं। और जो भी इस जगह जो है बहुत दिक्कत इस समय जाजमऊ में है, जिससे कि मतलब कि बस सरकार से यही हम अनुरोध करते हैं कि इस पे थोड़ा सा ध्यान दे करके सुचारू रूप से जैसे पूर्व पहले सारे कारखाने चलते थे उस तरीके से चलवाए जाएं, जिससे कि राजस्व भी जमा हो, देश का भी भला हो, और यहाँ गरीब जनता का रोटी रोजी भी चले, जिससे कि खुशहाल हो। यही हमारा निवेदन है।
पॉल्यूशन के नाम पे हमारी जब चाहे नोटिस आ गया, जब चाहे जो इंडस्ट्री बंद कर दी। 400 इंडस्ट्री थी, इस वक्त 260 चल रही है। तो अब नतीजा उसका ये हुआ कि नए कारीगर या लेबर्स इस इंडस्ट्री में नहीं आना चाहते हैं, लेबर्स की बहुत शॉर्टेज हो गई। दूसरा, नए लोग हमारे, हम लोगों के बच्चे जो हैं, फ्यूचर जनरेशन, वो भी इस इंडस्ट्री में अब इंटरेस्ट नहीं ले रहे हैं। वो भी कह रहे हैं कि हम अपने बच्चों को पढ़ाएंगे लिखाएंगे, दूसरा काम कराएंगे। तो ये ये बहुत सोचने की बात है।